नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। एफएचएस का मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा देख लेते हैं, बड़ा जरूरी है। national family health survey पाँच, ये किस पीरियड के लिए? 2019 से लेके 21 तक का, ठीक है। NFHS-6 आएगा आपका 2023 से लेके 24 तक का, ठीक। देखिए इसका डेटा ये इकोनॉमिक सर्वे में भी आया था। Total fertility rate इसके हिसाब से 2 हो चुका है। एसआरएस के हिसाब से अभी भी 2.1 है, ये ध्यान रखना है, एसआरएस का अलग डेटा है। ये पूछा जाएगा क्वेश्चन में स्पेसिफिकली लिखा होगा कि NFHS-5, ठीक है, सेक्स रेशियो एट बर्थ, जन्म के समय जो ये लिंगानुपात होता है, ये पिछले 5 सालों का देखा गया है, 929 है ये, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज। सेक्स रेशियो एट बर्थ की बात करें अगर आप, तो 3 राज्य ऐसे हैं जहां पे 900 से भी कम है ये, वो कौन कौन से हैं? Goa है और हिमाचल प्रदेश और तेलंगाना है, और सिर्फ त्रिपुरा ऐसा राज्य है जहां पे सेक्स रेशियो एट बर्थ 1000 से ज्यादा है। त्रिपुरा में कितना है? 1028 है sex ratio at birth. Hindi English दोनों में लिखा है, आप देख सकते हैं। ये थोड़ा इंग्लिश वाले को जूम कर लेते हैं थोड़ा अच्छे से दिखाने के लिए। आईएमआर कितना हो चुका है NFHS-5 के हिसाब से? 35.2, लेकिन ये एसआरएस का जो अक्टूबर 2021 का बुलेटिन था उसके हिसाब से कितना है? 30 है। एसआरएस वाले डेटा बताया था, ध्यान रखना। अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट है 41.9, इंस्टीट्यूशनल बर्थ हो चुका है 88.6, pregnant women 15 से 49 तक जो एनेमिक है 52.2% है, और पॉपुलेशन जो कि हाउस होल्ड मतलब इंप्रूव्ड सैनिटेशन फैसिलिटी में रह रहे हैं 70.2%, और ऐसे हाउस होल्ड जो क्लीन फ्यूल को यूज कर रहे हैं 58.6%। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं डेटा NFHS-5 के हिसाब से जो टोटल सेक्स रेशियो है India का, ये कितना हो चुका है? 1020। ये सेक्स रेशियो India में कैसे क-, मतलब कैलकुलेट कैसे करते हैं कि भैया 1000 पुरुषों पे कितनी महिलाएं हैं, उससे सेक्स रेशियो कैलकुलेट करते हैं। NFHS ये 5 वाला 2019 से 21 तक का जो डेटा है ये बता रहा है कि India में सेक्स रेशियो 1020 हो चुका है, ठीक है, और ये अभी तक किसी भी N H F S, N F H S का हाईएस्ट सेक्स रेशियो है ये जिसने दिया है जो डेटा के हिसाब से, ठीक है। अर्बन में 985 है, रूरल में 1037 है, रूरल में सेक्स रेशियो ज्यादा है, ध्यान रखना। Sex ratio at birth last 5 सालों का अगर आप देखेंगे 929 है, ठीक है, रूरल में 931 है और अर्बन में 924 है। पॉपुलेशन ऐसे जो कि 15, अ, साल से कम है उनका परसेंटेज कितना है? 26.5% है। रूरल में कितना है? 28.1%। 2005-6 का जो NFHS था उसने बताया था ये सेक्स रेशियो कितना? 1000, यानी कि जितनी महिलाएं उतने पुरुष। तो ये क्या बता रहा था मैं, 2000, ये जो 5-6 का NFHS था उसमें 1000 बताया गया था सेक्स रेशियो, यानी कि जितनी महिलाएं उतना पुरुष। अभी भी ये जो सेक्स रेशियो एट बर्थ है ये कम है यूपी में, हरियाणा में, पंजाब में, राजस्थान में, Bihar में, दिल्ली में और आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, उड़ीसा में और महाराष्ट्र। ये जो अंडर 15 पॉपुलेशन है इसका शेयर, अ, 2015-16 वाले NFHS में कितना था? 28.6% था, तो वहां से घट के ये रह गया है 26.5%, ये ध्यान रखना। फिर ये एक इंपॉर्टेंट डेटा ये है कि Total fertility rate ये अब हो चुका है NFHS-5 के हिसाब से 2.0, ठीक है, ये एसआरएस के हिसाब से अभी भी 2.1 है, ये जरूर ध्यान रखना। और TFR की अगर आप बात करें तो TFR ग्रामीण लेवल पे अभी भी 2.1 है इसमें NFHS के हिसाब से, ठीक है। शहरी एरिया में TFR जो है कम हो गया है, ये अर्बन में 2015-16 में ही जो है रिप्लेसमेंट लेवल से कम हो गया। फिर आईएमआर की बात करें अगर आप, तो आईएमआर इस समय कितना है, 35.2 है, ये NFHS-5 के हिसाब से है, ठीक है। और अगर आप देखेंगे अर्बन एरिया में कितना है ये 26.6 और रूरल एरिया यानी ग्रामीण एरिया में ज़्यादा है 38.4। ये अनीमिया की भी यहाँ पे बात करी गई है, ये ओवरऑल मतलब सारांश इसका ये है अनीमिया का कि भैया ये पुरुषों में कम हुई है, ठीक है, और महिलाओं और बच्चों में अभी भी स्थिति काफ़ी जो है गंभीर है, बदतर है। और केरल को छोड़ के बाकी सभी राज्य अनीमिया में अगर आप देखें तो गंभीर हालत में है, गंभीर श्रेणी में है ये, ठीक है, ये ध्यान रखिए। ये TFR आप देख सकते हैं ऑल India का 2.0 है, S X ratio at birth 929 है। सबसे ज़्यादा स्टेट में अगर आप देखेंगे 3 है Bihar का, और सेक्स रेशियो Bihar का कितना है, सेक्स रेशियो एट बर्थ 908। एमपी का ये 2.0 है TFR, और एमपी का एसआरबी कितना है 956। यूपी का ये इसके हिसाब से TFR 2.4 है, लेकिन एसआरएस के हिसाब से अभी भी 2.9 है। और जो यूपी का ये S x ratio at birth 941 है, उत्तराखंड का ये TFR है 1.9 और सेक्स रेशियो एट बर्थ है 984। सिक्किम का ये States में लोवेस्ट है TFR 1.1, और अगर आप देखें सिक्किम का ये सेक्स रेशियो एट बर्थ 969 है। त्रिपुरा का ये TFR है 1.7 और sex ratio at birth highest है एक सौ, एक हज़ार अट्ठाईस। गोवा का ये sex ratio at birth 1.3 है और States में अगर देखेंगे तो ये सबसे कम है 800, ये जो सेक्स रेशियो एट बर्थ है गोवा का वो सबसे कम है States में 838, ठीक है। दादरा नगर हवेली का ये TFR कितना है 1.8 और ये लोवेस्ट है यूनियन टेरिटरी में, और जो इसका सेक्स रेशियो एट बर्थ है 817, ये यूनियन टेरिटरी में लोवेस्ट है। अंडमान निकोबार का TFR है 1.3, लोवेस्ट है ये यूनियन टेरिटरी में TFR में। और लद्दाख का अगर देखें TFR कितना है 1.3 है, और लद्दाख का जो सेक्स रेशियो है वो हाईएस्ट है सेक्स रेशियो एट बर्थ, ये यूनियन टेरिटरी कैटेगरी में। ये जो टेबल देख रहे हैं आप, ये टेबल TFR और ये जो है सेक्स रेशियो एट बर्थ के लिए बनाई गई है, ये इंपॉर्टेंट डेटा लिखा गया है, ठीक, एक बार देख लीजिएगा इसको। तो भैया India का fertility रेट 2.2 से 2 हो गया है, और कह रहे हैं कि भैया काफ़ी सारे प्रोग्रेस करी हमने, पॉपुलेशन कंट्रोल मेजर लिए थे। इसमें और भी चीज़ें हैं, काफ़ी सारे, बहुत सारा डेटा आया था, इंपॉर्टेंट वाला मैं बता रहा हूँ। ये मैं पहले बता चुका हूँ भैया, सेक्स रेशियो जो टोटल, देखिए जहाँ सेक्स रेशियो लिखा होगा वहाँ मतलब टोटल की बात हो रही है, और सेक्स रेशियो एट बर्थ लिखा होगा तो इसका मतलब है कि जन्म के समय जो लिंगानुपात की बात कर रहे हैं, ठीक। तो 2005-6 में कितना था ये 1000 था, मतलब महिलाओं का जो प्रोपोर्शन था पूरा पुरुषों के बराबर था। TFR में अभी हमने देखा NFHS के हिसाब से कितना था, 2.0 था, और ये इसके हिसाब से बता रहे हैं कि केवल India में 5 ऐसे स्टेट है जहां पे जो रिप्लेसमेंट लेवल होता है 2.1, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। और ये इससे ज़्यादा सिर्फ 5 राज्यों में है NFHS 5 के हिसाब से। वो कौन कौन से राज्य हैं? Bihar, Meghalaya, यूपी, Jharkhand और Manipur. ओवरऑल जो CPR होता है Contraceptive Prevalence Rate, ये भी बढ़ा है, 54% से बढ़ के हो गया है 67 परसेंटेज।
Family planning में देखें तो मतलब सबसे ज़्यादा जो इंक्रीज किया है गोवा और Bihar ने किया है, इसीलिए Bihar का TFR भी घटा है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। इंस्टीट्यूशनल जो बर्थ होते हैं अभी तक 79% हो रहे थे और अब ये होने लगे हैं कितना, 89% इंस्टीट्यूशन डिलीवरी, ये जरूर ध्यान रखना, ठीक है। और ये इवन पुडुचेरी तमिलनाडु में तो हाईएस्ट है, करीबन 100% है, और बाकी सात स्टेट में ऐसे हैं जहाँ पे अभी भी 90% से ज़्यादा है। और इवन जो रूरल एरिया है, जो ग्रामीण एरिया है, वहाँ भी 87% जो बर्थ है वो इंस्टीट्यूशन मतलब ये हॉस्पिटल में होते हैं जाके, ठीक है, ये एक जरूर ध्यान रखिएगा। और अर्बन एरिया में 94% है, ठीक है। और ये जो इंस्टीट्यूशनल बर्थ है ये सबसे ज़्यादा इंक्रीज कहाँ पे हुआ है, ये 27% से इंक्रीज हुआ है अरुणाचल प्रदेश में। ये एकदम से अलग से क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रखना ही। ये और भी कुछ डेटा आया है, काफ़ी मतलब इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ ये बाल पोषक जो संकेत हैं वहाँ काफ़ी सारा कह रहे हैं सुधार हुआ है। स्टंटिंग हो गई, चाहे वो वेस्टिंग हो गई और चाहे वो कम वजन वाले बच्चे हो गए, इनका प्रोपोर्शन घटा है। एक चीज़ लेकिन यहाँ पे बढ़ी है, वो क्या है कि अधिक वजन वाले बच्चे, ज़्यादा मोटे बच्चे जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, वो 2.1% से बढ़ के 3.4% हो गए हैं। लोगों के बच्चों को खूब खाना मिल रहा है, मतलब कुल मिला के। तो ये अधिक वजन वाले बच्चे, ओबेसिटी मतलब जो है बच्चों में इंक्रीज हो रही है, स्टंटिंग और जो वेस्टिंग है और कम वजन वाले जो बच्चे हैं वो घटे हैं, ठीक है। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये सब यहीं ये लिखा हुआ है पूरा यहाँ तक। डेटा तो बहुत सारा दिया है, एक बार देख लीजिए, जितना याद रह पाए उतना बढ़िया है। ऐसी महिलाएं जिनका सेविंग अकाउंट है उनका परसेंट बढ़ा है, 79% हो गया लास्ट 4 सालों में। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जो क्लीन कुकिंग फ्यूल यूज़ करने वाले हैं उनका भी परसेंटेज बढ़ा है, 59% हो गया है। सैनिटेशन फैसिलिटी बढ़ी है, 70% हो गई है। हैंड वॉशिंग फैसिलिटी बढ़ी है, ये भी जो है बढ़ गई है। इम्यूनाइजेशन जो होता है, जो टीकाकरण होता है, वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और ये 62% से लेके बढ़ के ये हो गया है करीबन 76% तक हो गया है, ये जरूर ध्यान रखना। ये एक्चुअली 76 पॉइंट समथिंग है, तो भैया ये जो वैक्सीनेशन है ये 62% से बढ़ के करीबन 77% हो गया है, ये भी ध्यान रखना। फुल वैक्सीन कवरेज अगर आप देखें, जो जितने भी बच्चे हैं, तो 57% Nagaland से लेके दादरा नगर हवेली दमन दीव में 95% तक है। तो हाईएस्ट वैक्सीनेशन ओवरऑल स्टेट और यूनियन टेरिटरी में किसका है, दादरा नगर हवेली और दमन दीव का। और स्टेट वाइज हाईएस्ट वैक्सीनेशन किसका है, उड़ीसा का है, 91%, ध्यान रखना। मतलब ये सबसे ज्यादा टीकाकरण की बात हो रही है, उसी को बोलते हैं ये इम्यूनाइजेशन या फिर वैक्सीनेशन। एक दो और डेटा है इसका कि भैया बच्चों के स्तनपान में ये सुधार हुआ है NFHS के डेटा के हिसाब से। महिला सशक्तिकरण संकेतक में सुधार हुआ है, ठीक है। ओवरऑल इंप्रूवमेंट हुआ है एसडीजी इंडिकेटर्स में, और ये सभी राज्यों में और यूनियन टेरिटरी में हुआ है। एक और चीज़ है कि भैया जो मैरिड वुमेन का डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेशन बढ़ा है, तो महिलाओं का जो पार्टी ये डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेशन बढ़ा है, ये किस तरह से है, ये 80% लद्दाख से लेके 99% तक ये Nagaland और मिजोरम में है, ठीक है। जो महिलाओं के खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस होता है उसमें बिल्कुल मार्जिनली वो थोड़ा सा कम हुआ है। वो 2015-16 में कितना था, 31.2% से घट के 29.3 परसेंट हो चुका है 2019 से 21 में। अगर ये क्वेश्चन पूछेंगे कि कम्युनिटी वाइज किस कम्युनिटी का fertility रेट जो है सबसे ज़्यादा घटा है तो वो मुस्लिम्स है। मुस्लिम जो, मुस्लिम्स का fertility रेट इसमें शार्पेस्ट डिक्लाइन आया है तो ये एक ज़रूर याद रखिएगा। कुछ और डेटा कह रहे हैं कि 2000 ये जो 23-24 में NFHS 6 वाला लेंगे, उसमें और भी कुछ डेटा लेंगे। इस बार क्या अडॉप्ट करेंगे लोग? अर्बन फ्रेम सर्वे भी लेंगे इसमें, और कुछ और कई सारी चीज़ें मतलब नए डेटा निकल के आएँगे। बस इतना ही है NFHS का डेटा, जो इंपॉर्टेंट वाला था वो मैंने सारा बता दिया आपको, ठीक है। इसकी समरी कोई अगर देना चाहे तो ज़रूर यहाँ पे वीडियो में कमेंट करके दीजिएगा। मेन है TFR, IMR और सेक्स रेशियो एट बर्थ, ध्यान रखना ये चीज़। अच्छा चलिए अब सबसे जल्दी से बताइए, sex ratio at birth overall सबसे ज़्यादा किसका है और यूपी का कितना है, ये सब मैं बता चुका हूँ। TFR India का कितना है, सबसे ज़्यादा किसका कितना है, सबसे ज़्यादा मतलब किस स्टेट का है और यूपी का कितना है, जल्दी कमेंट करके बताइए। और IMR कितना है टोटल इस रिपोर्ट के हिसाब से, India का कितना है। IMR की अगर आप बात करें, ये, ये वाला डेटा शायद छूट गया है NFHS-5 में, IMR मार्जिनली डिक्लाइन हुआ है। और कौन सा स्टेट ऐसा है जहां पे सबसे ज़्यादा IMR जो है डिक्रीज हुआ है, वो है असम, ठीक है। असम का पहले 48 था IMR और वो घट के कितना हो गया 32। और IMR सबसे ज़्यादा कितना किसका है, मतलब किस राज्य का है NFHS-5 के हिसाब से, तो भैया IMR सबसे ज़्यादा NFHS-5 के हिसाब से है Bihar का, 47 है, ध्यान रखना। SRS के हिसाब से जो IMR है ये अलग है, वो किसका है, वो MP का है, लेकिन NFHS के हिसाब से IMR सबसे ज़्यादा किसका है, Bihar का है। और ये ऐसा, ये जो NFHS-5 है इसके हिसाब से TFR भी सबसे ज़्यादा किसका है, Bihar का ही है। ये IMR का डेटा एक्चुअली 17 स्टेट का ही आया है, तो बाकी स्टेट का है नहीं, इतना बस आप समझ लीजिए। NFHS-5 के हिसाब से जो IMR है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, वो सबसे ज़्यादा किसका है, Bihar का है, 47, ठीक है। तो ये NFHS-5 कंप्लीट हुआ अब।